नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त Dinesh Pathak. Career Mantra के इस अंक में लेकर हाजिर हूं तमिलनाडु का एक ऐसा विवाद जो पूरे साल आपको याद रखना होगा, क्योंकि यह विवाद निश्चित तौर पर प्रतियोगी परीक्षाओं में सवाल के रूप में आपके सामने होगा। तमिलनाडु में राज्यपाल ravindra narayan ravi और राज्य सरकार के बीच तल्खी पहले से ही चली आ रही है। बीते नवंबर में राज्य सरकार ने उन्हें हटाने को केंद्र सरकार को पत्र तक लिख दिया था। तल्खी के बीच विधानसभा का सत्र आहूत हुआ। पहले दिन राज्यपाल का वक्तव्य होता है, कंटेंट राज्य सरकार की ओर से दिया जाता है, पर यहां राज्यपाल ने द्रविड़ शासन मॉडल और कानून व्यवस्था को लेकर जो बातें लिखी गई थी कंटेंट में उसे नहीं पढ़ा। यह बात सरकार को खराब लगी। मुख्यमंत्री ने विरोध किया तो राज्यपाल अधूरा अभिभाषण छोड़कर विधानसभा से निकल पड़े और खुद को तमिझगम का राज्यपाल बता दिया। फिर विवाद और बढ़ गया। पहले से ही तलखी के बीच इन घटनाओं ने आग में घी का काम किया और अब सत्तारूढ़ पार्टी के कार्यकर्ता सड़कों पर हैं। धरना प्रदर्शन चल रहा है। राज्य में जगह जगह राज्यपाल गेट आउट के पोस्टर लग गए हैं। पूरे विवाद में जो सूरत बन रही है उसके दो नतीजे निकलते दिख रहे हैं। एक, केंद्र और राज्य के बीच तलखी बढ़ेगी। दो, राज्य में द्रविड़ आंदोलन फिर से रफ्तार पकड़ेगा। इसको समझते हैं आखिर राज्यपाल से क्यों नाराज है राज्य सरकार। राज्यपाल अभिभाषण अधूरा छोड़ विधानसभा से बाहर निकल पड़े। एक कार्यक्रम में राज्य का नाम बदलने की बात कह गए governor. पोंगल के निमंत्रण पत्र में खुद को तमिझगम का राज्यपाल लिखवा दिया। राज्यपाल ने एक आमंत्रण पत्र से स्टेट सिंबल तक हटवा दिया। राज्यपाल ने कहा कि द्रविड़ नाडु के नाम पर लोकल पार्टियां धोखा कर रही हैं, राज्य को पूरे भारत से अलग करने की साजिश रची जा रही है। अब राज्यपाल के आए दिन इस तरह के बयान से तिल मिलाकर सत्तारूढ़ पार्टी के कार्यकर्ता पदाधिकारी भी उन्हें भारतीय जनता पार्टी का एजेंट कहने से नहीं चूकते। आइए इस विवाद के बहाने राज्य में द्रविड़ आंदोलन को जान लेते हैं। बहुत पुराना है द्रविड़ आंदोलन। राज्यपाल के बयानों ने इसमें जान फूंक दी है। तमिलनाडु में अभी जो विवाद शुरू हुआ वो द्रविड़ आंदोलन से जुड़ा है। 1944 में ईवी रामास्वामी उर्फ पेरियार ने अलग द्रविड़ नाडु की मांग की थी। बाद में ये झंडा अन्नादुरई, एम जी रामचंद्रन और एम करुणानिधि ने थामा। वर्तमान मुख्यमंत्री एम के स्टालिन करुणानिधि के बेटे हैं, इसलिए आंदोलन तेज होने की संभावना है। द्रविड़ आंदोलन के कारण 55 सालों से यहाँ द्रविड़ पार्टियों की सरकार है। तमिलनाडु में करीब 85% आबादी हिंदू है, लेकिन वे खुद को हिंदू नहीं मानते। राज्य की 234 में से 170 से ज़्यादा सीटों पर द्रविड़ वोटर्स का प्रभाव है। अब किसी राज्य का नाम बदलने की कानूनी स्थिति क्या है? संविधान के आर्टिकल 3 में राज्यों के नामकरण के बारे में विस्तार से बताया गया है। केंद्र सरकार किसी भी राज्य की सीमा और नाम में परिवर्तन कर सकती है।
इसके लिए पहले उसे संसद के दोनों सदनों में बिल पास करना होगा, फिर वह राष्ट्रपति के पास भेजा जाएगा। राष्ट्रपति विशेषज्ञों से सलाह मशविरा करने के बाद उस पर मुहर लगाते हैं और राष्ट्रपति की मुहर लगते ही ऑफिशियल गजट निकाल दिया जाता है। राज्य का नाम बदलने की सिफारिश संबंधित राज्य भी कर सकते हैं। इसके लिए राज्य सरकार पहले विधानसभा में बिल पास करेगी, जहां परिषद है वहां विधान परिषद में भी बिल पास होगा। फिर उस बिल को केंद्र सरकार के पास भेजा जाएगा। केंद्र सिफारिश पर विचार विमर्श कर राष्ट्रपति के पास उसे भेज देगा। राष्ट्रपति की मोहर लगेगी और राज्य का नाम बदल जाएगा। तो यहां क्या विवाद है? क्या राज्यपाल अपने स्तर पर नाम बदल सकते हैं? इसका सीधा और सपाट जवाब होगा नहीं, वे ऐसा कतई नहीं कर सकते। संविधान में यह प्रावधान है कि राज्यपाल को बहुमत वाली सरकार में मंत्रिपरिषद की सलाह पर काम करना चाहिए। हाँ, विशेष परिस्थितियों में राज्यपाल को कुछ विशेष अधिकार हैं, हासिल हैं, जिसका उसमें उन्होंने अपने विवेक का इस्तेमाल करना, वे केंद्रीय या समवर्ती सूची से संबंधित किसी भी विषय को राष्ट्रपति के पास विचार के लिए सीधे भेज सकते हैं। विधानसभा में अभिभाषण के विवाद के बाद क्या मायने निकलेंगे, क्या स्थिति बनेगी? तमिलनाडु सरकार ने विधानसभा से कहा कि राज्यपाल के अभिभाषण को संशोधित किया जाए। कानून के मुताबिक राज्य सरकार अगर राज्यपाल के अभिभाषण का बचाव करने से इनकार करती है तो इसे सदन के प्रति अविश्वास माना जाता है। ऐसी स्थिति में राज्य सरकार को सदन में विश्वास मत हासिल करना होगा। 234 सदस्यों वाली तमिलनाडु विधानसभा में स्टालिन गठबंधन के पास एक सौ उनसठ सीटें हैं। वे आसानी से विश्वास मत जीत लेंगे, लेकिन यह एक गलत परंपरा शुरू होगी। सदन शुरू होने के समय राज्यपाल के अभिभाषण का प्रचलन है, इसे राज्य सरकार के कामकाज का प्रस्ताव माना जाता है। ऐसे में तमिलनाडु में शुरू यह विवाद तुरंत नहीं थमने वाला है। इस एपिसोड में बस इतना ही। नमस्कार।